Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं फिर आपके साथ आई हूँ नए आइडिया के साथ। तो आज का आइडिया आपके लिए बहुत ख़ास होने वाला है। अगर आपको क्रोशिया नहीं भी चलाने आता है, knitting नहीं है, तब भी आप पुरानी ऊन से एक बहुत ही बेहतरीन चीज़ बनाने वाले हैं और आप इसको देखते ही बिल्कुल मिनटों में बना लेंगे। तो ये मेरे पास कुछ पुरानी ऊन पड़ी हुई है। हमारे सबके घरों में knitting का काम कोई ना कोई करता रहता है, तो उसमें से पुरानी कुछ वेस्ट ऊन बच जाती हैं, तो हमें समझ नहीं आता कि हम उनसे क्या करें। तो आज का आइडिया कुछ यूनिक सा है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो सबसे पहले मैं उनको साइड में रख देती हूँ और एक कार्डबोर्ड का पीस लेंगे। आप चाहें तो कोई नोटबुक भी ले सकते हैं, कोई और चीज़ भी ले सकते हैं। तो ये कार्डबोर्ड का पीस लिया जिसकी लेंथ जो है फिफ्टीन इंच है। तो सबसे पहले हम कार्डबोर्ड के ऊपर पुरानी ऊन, कोई भी कलर की ऊन ले सकते हैं। आप चाहें तो इसको डबल कलर में भी बना सकते हैं। सबसे पहले हम ऊन को इस कार्डबोर्ड के ऊपर लेंथ वाली साइड से sixty to seventy time tap करेंगे। अगर आपको टू कलर्स में बनाना है तो आप डिवाइड करके अलग अलग कलर्स को ऐसे ही रोल कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसके ऊपर ऐसे गांठ मारूंगी, यहाँ बिल्कुल सेंटर में बिल्कुल आ, कस के नोट डाल लगाऊंगी और इसको कार्डबोर्ड से निकाल लूँगी। अब कार्डबोर्ड से निकालने के बाद मैंने इस धागे को काट लिया है और इसके बिल्कुल सामने पे जहाँ पे हमने इसको बांधा है उसी के बिल्कुल सामने पे मैं एक और नोट लगा रही हूँ, ऐसे बिल्कुल कस के ये नॉट मैंने लगा ली। अब अब इन दोनों को बीच में इकट्ठा करते हुए एक नॉट और लगाएंगे, ऐसे इन दोनों को इकट्ठा कर लेंगे और इनके ऊपर ऐसे नॉट लगा देंगे कस के। ये देखिए, ये ऐसे मैंने नॉट लगा ली है। मैंने तीन नॉट्स लगाई हैं और उस धागे को काट दिया और इनको हम बीच में से अलग कर लेंगे। यहाँ से मैं इसको भी काट लूँगी। इसके लिए मैंने थ्री प्लाई की ऊन यूज़ की है, आप कोई भी ऊन यूज़ कर सकते हैं। मैंने ये सिंगल कलर में ही बनाने जा रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने काट लिया है। उसके बाद मैं कॉम की हेल्प से इसको कॉम कर लूँगी, ये बिल्कुल सेट करते हुए ऐसे।
अब इसके बाद हम इन इस वाली जो धागा हमने इकट्ठा किया हुआ है, इनको हम इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, अप्रॉक्सीमेट ट्वेल्व पार्ट्स में। तो ऐसे ही इक्वल पार्ट कर लेंगे आप अपने अकॉर्डिंग। ये मैंने ऐसे इनको सेट करते हुए ये मैंने बारह पार्ट कर लिए हैं। अब बारह पार्ट्स करने के बाद मैं एक धागा लूँगी और इन हर एक पार्ट के ऊपर एक गांठ लगाऊँगी। ऐसे ये ये गांठ लगाऊँगी। ये मैंने तीन गांठें लगा ली हैं और धागे को इसी के बीच में ऐसे लगा दिया है। उसके बाद नेक्स्ट पार्ट में ऐसे ऊन का छोटा सा टुकड़ा लेंगे और उसी वाले कलर के हम गांठ लगा देंगे। तो ऐसे ऐसे और नेक्स्ट पार्ट को ऐसे ही नॉट लगाएंगे। ऐसे ही लगाते हुए मैंने सबको नॉट लगा ली है और ये बीच में ऐसे कुछ दिखेगा। उसके बाद हम सबको ऐसे कॉम करके फिर जो हमने ये पार्ट्स किए हैं उनका भी हाफ करेंगे। एक साइड से पार्ट को हाफ किया और दूसरी साइड से भी हाफ किया और उसको नॉट लगा दी। ऐसे ऐसे दूसरी साइड पे फिर से कॉम किया, धागे को बिल्कुल सेट करते हुए और दोनों का हाफ करते हुए बीच में गांठ लगा दी। ये ये। उसके बाद नेक्स्ट पार्ट में ऐसे ही कॉम किया, हाफ पार्ट इसका लिया, हाफ पार्ट दूसरा गांठ का लिया और इनको नॉट लगा दी। ऐसे ही मैं सभी के ऊपर नॉट लगा लूँगी और कॉम करती जाऊँगी ऐसे। ये अब नेक्स्ट वाले पार्ट में हम फिर से वैसे ही नॉट लगाएंगे, हाफ पार्ट एक साइड से, हाफ पार्ट दूसरी साइड से और ऊपर नॉट लगा देंगे। इसी प्रोसेस को हम हर एक राउंड में करते जाएंगे। बस हाफ पार्ट जो हमने नॉट लगा दी, नेक्स्ट स्टेप में हम इन दोनों का हाफ करेंगे यहाँ से और एक उस साइड से हाफ किया और दोनों को नॉट लगा दी। ये देखिए, ये ये देखिए, ये कुछ ऐसा दिखेगा। उसके बाद फिर से हमने इसको कॉम किया और कॉम करने के बाद जो नॉट्स लगाई हुई हैं उन दोनों का हाफ कर दिया। एक साइड से हाफ किया, दूसरी साइड से भी हाफ किया और ऊपर एक नॉट लगा दी। ऐसे ही हम नेक्स्ट स्टेप में भी करते जाते। नेक्स्ट में भी हम ऐसे ही करेंगे, एक साइड से हाफ लिया, दूसरी साइड से हाफ लिया और नॉट लगा दी। नॉट आप सिक्योर करके लगाइएगा, दो से तीन नॉट्स लगा दीजिएगा और उस नॉट वाले धागे को इसी के बीच में ऐसे ही रख देंगे हम लोग ऐसे। और नेक्स्ट स्टेप में फिर से हाफ़ किया, इधर से भी हाफ़ किया, दूसरी साइड से भी हाफ़ किया और ऊपर नॉट लगा दी हमने। नॉट लगाते समय हमेशा कॉम करते जाइएगा। ये देखिए, ये कुछ ऐसा दिखेगा। अब हम अनइक्वल जो भी है उसको थोड़ा शेप में देते हुए एक्स्ट्रा वाले ऊन को हम काट देंगे। ये देखिए, ये आप जितना बड़ा बनाना चाहते हैं आप उस हिसाब से कार्डबोर्ड की मेज़रमेंट ले सकते हैं। ये देखिए, मैं कॉम करके अनइक्वल जो भी ऊन है उसको मैं इसमें से काट रही हूँ। अब इसकी डेकोरेशन की बात करते हैं कि मैंने इसको किसके लिए डेकोरेट कर रही हूँ। ये देखिए, ये ऐसा डिज़ाइन दिखेगा कि बिना आप crochet से, बिना सिलाइयों से आप ऐसा हर कुछ बना सकते हैं। जैसे thaalposh हो गया या doormat होगी, आप वो भी बना सकते हैं। इसको मैं सेंटर टेबल पे डेकोरेट करने के लिए यूज़ करूँगी। तो ये देखिए, ये ऐसे बीच में रख के और ऊपर आप कुछ भी फ्लावर वेस भी बना रख सकते हैं। इस फ्लावर वेस को भी मैंने waste material से ही बनाया है, जो हम घर में फॉइल पेपर use करते हैं उसी से मैंने इसको बनाया हुआ है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। होप सो गाइज़ आपको पसंद आया हो। प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये कैसा बना और आपको वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक तो बनता है और शेयर ज़रूर करिएगा। सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा।